हेलो बच्चों, आज की इस वीडियो में हम कक्षा 10 का हिंदी विषय का अर्धवार्षिक परीक्षा का पेपर देखेंगे। इसमें पहला क्वेश्चन है, सही विकल्प चुनकर लिखिए। वीर रस के कवि कौन है? तो भूषण हो जाएगा। छायावाद के प्रतिनिधि कवि कौन है? जयशंकर प्रसाद। निबंध के कितने प्रकार हैं? चार प्रकार हैं। भोजनालय में संधि है, दीर्घ स्वर संधि। समास रचना प्रक्रिया में लोप हो जाता है, किसका लोप हो जाता है? शब्दों का। अर्थ के आधार पर वाक्य के प्रकार कितने होते हैं? आठ होते हैं। अगला देखते हैं, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। भ्रमर गीत सूरदास द्वारा रचित सूरसागर से लिया गया है। कवितावली तुलसीदास की रचना है। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला छायावादी युग के कवि माने जाते हैं। धनुष टूटने पर परशुराम नाराज हो गए थे। श्री कृष्ण की कमर में छोटी छोटी घंटियां विद्यमान हैं। पत्तों से लदी डारी कहीं हरी कहीं लाल। एक शब्द में उत्तर देख लेंगे। मूर्ति पर सरकंडे का चश्मा किसने लगाया होगा? हालदार गंगा। बाल गोविंद भगत हर वर्ष कहाँ स्नान करते थे? ये सभी देख लेंगे क्रमशः। सत्ता सत्य देख लेंगे। ये तुलसीदास जी का निधन प्रयाग में हुआ था, गलत है। सूरदास सूर सारावली में राम भक्ति का वर्णन गलत है। गिरजा कुमार माथुर छायावाद के कवि है, सही है। चौथा भी सही, पांचवा और छठवां सही है, सातवां भी सही है। सही जोड़ी देख लेंगे हम, ये सही जोड़ी दी गई है। एक कहानी यह भी गीति का छंद, कुरुक्षेत्र काव्य की आत्मा, संचारी भाव की संख्या, स्वयं प्रकाश, भक्ति काल, इसमें ऑब्जेक्ट दिए गए हैं, लगे हुए हैं, देख लेंगे। अति लघुत्तरीय प्रश्न है। रीतिकाल की कविताओं में किस रस की प्रधानता है? अगला देखेंगे, गोपियों के अनुसार राजा का धर्म क्या होना चाहिए? संधि समास में कोई दो अंतर। परशुराम के क्रोध करने पर लक्ष्मण ने धनुष टूट जाने के कौन कौन से तर्क दिए हैं? कवि आत्मकथा लिखने से क्यों बचना चाहता है? कवि की आंख फागुन की सुंदरता से क्यों नहीं हट रही है? पान वाला क्या खा रहा था? होली के आसपास प्रकृति में क्या परिवर्तन दिखाई देते हैं? बाल गोविंद भगत की गायन की कोई दो विशेषताएं। लेखिका के व्यक्तित्व पर किन किन लोगों का प्रभाव पड़ा था? समास कितने प्रकार के होते हैं? निंदा करने वाला व्यक्ति क्या कहलाता है? काव्य के भेद बताना है। अर्थ के आधार पर वाक्य कितने प्रकार के होते हैं? कवि के अनुसार फसल क्या है? ये नौवां दसवां क्वेश्चन देख लेंगे। वीर रस की परिभाषा उदाहरण सहित बताना है। अगला देखते हैं ग्यारहवां, तुलसीदास और सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का साहित्यिक परिचय निम्न बिंदुओं के आधार पर बताना है, वो दिए गए हैं। और रामवृक्ष बेनीपुरी और यशपाल इनके भी बताना है। सातवां लघुत्तरीय है, ये दिया गया है, ये इनकी सप्रसंग व्याख्या करनी है दोनों में से किसी एक की। दूसरे वाले में भी ये गद्यांश दिया गया है, इस गद्यांश के तीन प्रश्न दिए गए हैं, यहीं से ढूंढ के यहाँ पे भरना है। किसी एक विषय पर रूपरेखा लिखने हैं, जैसे हमारा प्यारा मध्य प्रदेश, समाचार पत्रों की उपयोगिता, बेरोजगारी, जल ही जीवन है, इन चार में से किसी एक की।
आठवां देख लेंगे, ये दिया गया है, इसकी सप्रसंग व्याख्या करनी है। इसके दूसरे में अपनी निर्धनता का उल्लेख करते हुए शुल्क मुक्ति हेतु प्रार्थना पत्र लिखना है। अथवा में बुक बैंक से पुस्तकें प्राप्त करने हेतु अपने विद्यालय के प्राचार्य जी को प्रार्थना पत्र लिखना है। तीसरा देख लेंगे, किसी एक विषय पर निबंध लिखना है। मनोरंजन के साधन, किसी यात्रा का निबंध, कंप्यूटर की उपयोगिता, नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति, ये तीसरा क्वेश्चन था इसका।